कौन सिखाता है बच्चों को लालन पालन उनको? माँ का प्यार दुलारा चौकसी कौन सिखाता उनको? कौन सिखाता है बच्चों को लालन पालन उनको? कौन सिखाता है इन चिड़ियों को अपने बच्चों को ख्याल रखने का? कौन सिखाता है लालन पालन कैसे करने का? कौन सिखाता है? माँ का प्यार दुलारा चौकसी कौन सिखाता है? माँ का प्यार देना, प्रेम करना, चौकसी खोना बोले तो चौकसी करना, ध्यान रखने को, how to take care कौन सिखाता है? लालन पालन करना यानी how to protect their kids, their young ones कौन सिखाता है? ये सब प्रकृति सिखाती है। For us our grandparents will teach, teach grandparents teach the parents and parents they will teach their kids, uh, like to do like this, give good education, good manners, good habit. Grandparents will teach to parents and parents they will suggest their kids, isn't it? But for birds who teach these all things? It, it all taught by itself. Nature means it's a God creation, isn't it? Next paragraph. कुदरत का यह खेल वही हम सबको सब कुछ देती, किंतु नहीं बदले में हमसे वह कुछ भी है लेती। कुदरत यानी नेचर, कुदरत का यही यह खेल वही हम सबको सब कुछ देती है। कुदरत यानी नेचर हम हमारे लिए सब कुछ देती है, किंतु नहीं बदले में हमसे वह कुछ भी नहीं लेते। उसके बदले में हमसे कुछ भी नहीं लेती है, हमको सब कुछ देती है। अच्छी हवा मिलती है, घर बनाने के लिए लकड़ियाँ मिलती है, सब कुछ फल मिलते हैं, पुष्प मिलते हैं, सब कुछ मिलते हैं कुदरत से। लेकिन हमारे इसके बदले में कुदरत कुछ भी नहीं वापस नहीं लेती है। This nature loved everyone in this nature, uh, but it will never ask any reward or a gift from us. हम सब उसके अंश की जैसे तरु पशु पक्षी सारे, हम सब उसके वंशज जैसे सूरज चांद सितारे। सूरज चांद, सन मून, वंशज जनरेशन, अंश यानी पार्ट भाग, पशु पक्षी एनिमल्स एंड बर्ड्स पशु पक्षी, तरु यानी प्लांट्स, हम सब उसके अंश की जैसी तरु पशु पक्षी सारे, हम सब उसके वंशज जैसे सूरज चांद सितारे। हम सब क्या है? ये हम इस कुदरत में हमारा एक हिस्सा है, हम भी एक हिस्से हैं। जैसे इस भूमि में सूरज चांद और पशु रहते हैं, तरु उसी तरह से हम भी एक पार्ट है, अंश है। जैसे हमारे वंशज भी यहाँ पर उत्पन्न हुए थे, इसी तरह कवि कह रहा है। Birds are a small part of the nature because they have taken birth here. Okay, हम सब उसके अंश की जैसी तरु पशु पक्षी सारे, हम सब उसके वंशज जैसे सूरज चांद सितारे। And this beautiful poem is written by Dwarika Prasad Maheshwari. Thank you children.